Hello friends, W S cube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि Microsoft Word को यूज करते हुए कैसे हम लोग अपने डॉक्यूमेंट्स के अंदर जो है वो एक बॉर्डर सेट कर सकते हैं, यानी कि पेज के चारों तरफ दोस्तों हम लोग एक बॉर्डर सेट करना चाहते हैं। इसी तरीके से कैसे दोस्तों हम लोग अपने डॉक्यूमेंट का बैकग्राउंड का कलर चेंज करना चाहते हैं, यानी कि पेज का कलर कैसे हम लोग चेंज कर सकते हैं। इसी टाइप से दोस्तों हम हम लोग कई बार क्या करते हैं, जब नोट्स बनाते हैं तो अपने डॉक्यूमेंट के बैकग्राउंड में कई बार हम लोग अपने कंपनी का, अपने इंस्टीट्यूशंस का जो है कुछ नाम लिख करके रखते हैं, जिसको हम लोग यहाँ वाटरमार्क कहते हैं, या एक लोगो भी दोस्तों हम लोग लगा करके रखते हैं। तो ये सारी चीजें हम लोग जो है वो कैसे अपने डॉक्यूमेंट में क्रिएट कर सकते हैं, यही सारे टॉपिक दोस्तों मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो इसके लिए दोस्तों मैं यहाँ पर जो यूज करने वाला हूँ अपना सॉफ्टवेयर, वो है अपने पास Microsoft Word. और दोस्तों जब मेरा Microsoft Word स्टार्ट होगा तो मैं यहाँ पर जो है वो एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट ओपन कर देता हूँ। तो दोस्तों इस तरीके से मेरा एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट यहाँ स्टार्ट हो चुका है। देखिए मैं यहाँ पर क्या-क्या काम करने वाला हूँ। पहले तो दोस्तों मैं यहाँ पर जो है वो स्टार्ट कर लेता हूँ अपना मेन जो काम है, यानी कि मैं अपने कुछ कंटेंट्स यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ। दोस्तों इस टाइप से मैंने अपना एक कंटेंट टाइप कर दिया है। अब देखिए मैं यहाँ पे क्या-क्या चाहता हूँ। एक तो दोस्तों मुझे बैकग्राउंड के अंदर यहाँ लगाना है एक वॉलपेपर, ठीक है, या आप कोई इमेज भी लेना चाह रहे हैं, आप बैकग्राउंड में कोई कलर डालना चाह रहे हैं, कुछ भी आप रख सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, सिंपल सा काम है दोस्तों, डिजाइन में जाना है आपको और डिजाइन में यहाँ आपको कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे, ये अपने काम के हैं। कहाँ, पेज बैकग्राउंड में। दोस्तों अगर आप चाहते हैं एक वाटरमार्क को अगर यूज करना तो आपको वाटरमार्क पे क्लिक कर देना है। वाटरमार्क पे आप जाएंगे तो आपके पास यहाँ कुछ ऑप्शंस हैं जो पहले से कुछ लिखे हुए हैं। आपको लगता है आप अपने अकॉर्डिंग क्रिएट करना चाह रहे हैं तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं दोस्तों, आपके पास ऑप्शन आएगा कस्टम वाटरमार्क। इस कस्टम वाटरमार्क के अंदर जो है आप चाहें तो कोई पिक्चर सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी आप दोस्तों पिक्चर सेलेक्ट करेंगे आपके कंप्यूटर में जो भी है, तो दोस्तों वो वाली इमेज आपके पास आ जाएगी। और अगर आप चाहते हैं नो वाटरमार्क तो आप नो वाटरमार्क पे क्लिक कर दें। अगर आप चाहते हैं टेक्स्ट वाटरमार्क तो आप दोस्तों यहाँ पर जो भी कंटेंट लिखेंगे, जैसे यहाँ ए एस ए पी लिखा हुआ है, आप यहाँ पर दोस्तों लिखना चाह रहे हैं डब्ल्यू एस क्यूब, ठीक है, आप ये भी लिखना चाह रहे हैं डब्ल्यू एस क्यूब और टेक, इस टाइप से आप लिखना चाह रहे हैं। दोस्तों बस इतना ही लिखना है। इसके बाद आप फॉन्ट्स वगैरह चेंज करना चाह रहे हैं, साइज बदलना चाह रहे हैं, कलर बदलना चाह रहे हैं, लेआउट आप उसका बदलना चाह रहे हैं तो आप बदल सकते हैं। मैं अप्लाई कर देता हूँ। तो दोस्तों आप देखेंगे यहाँ बैकग्राउंड के अंदर अपने पास यहाँ जो है कुछ कंटेंट आपको दिख रहा होगा। ये देखिए डब्ल्यू एस क्यूब टेक इस टाइप से आपको दिख रहा है। अगर आपको लगता है कि मुझे यहाँ पर इमेज लेनी है तो आप इमेज ले सकते हैं। दोस्तों बैकग्राउंड में अगर आपको लगता है आपको कोई कलर चेंज करना है तो Page Color पे आप जा सकते हैं और यहाँ आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है। आपको जिस किसी भी किसी भी टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, जो भी कलर आप देखना चाहें दोस्तों वो कलर आप बैकग्राउंड के अंदर यहाँ अप्लाई करवा सकते हैं। आई होप आपको ये अच्छे से दिख रहा होगा आप कैसे कलर चेंज कर सकते हैं। आप इन कलर्स के अलावा भी दोस्तों अगर आपको ऑप्शन मिल रहा है वैसे आपको मोर कलर्स, तो आप इन कलर्स के अलावा भी यहाँ कस्टम में जाकर के भी यहाँ किसी भी जगह पे क्लिक कर सकते हैं और उसमें दोस्तों कितना लाइट या कितना डार्क आप रखना चाह रहे हैं, आप इसके बाद ओके करके भी उस कलर को बैकग्राउंड में सेट कर सकते हैं।
इसी टाइप से दोस्तों इस Page Color के अंदर अगर आप देखेंगे तो आपके पास ऑप्शन है फिल इफेक्ट। फिल इफेक्ट में भी आप आ सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपके पास ग्रेडियंट है, ग्रेडियंट में वन कलर रखना चाह रहे हैं, टू रखना चाह रहे हैं। टू में दोस्तों आप कौन कौन सा कलर लेना चाह रहे हैं, लाइक मैं यहाँ पर रेड ले लेता हूँ और साथ में यहाँ पर जो है वो एक ब्लू शेड ले लेता हूँ। तो आप यहाँ पर इनमें से भी कौन सा रखना चाह रहे हैं, वर्टिकल रखना चाह रहे हैं, जैसा भी आपको रखना है दोस्तों आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं फ्रॉम कॉर्नर समथिंग जो भी, और उसके बाद आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं, ओके कर सकते हैं। सिर्फ ऐसे ही दिखा रहा हूँ, बाकी इतना अच्छा कलर नहीं है, ठीक है। आई होप ये समझ में आ रहा होगा। आप ऐसे इफेक्ट्स लगा सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स के अंदर। इसके अलावा दोस्तों आप Page Color में ही जाकर के वापस से फिल इफेक्ट्स में जाकर के यहाँ आपके पास जैसे ग्रेडियंट का ऑप्शन था, आपके पास टेक्सचर्स भी है। आप यहाँ पर दोस्तों पहले से बने हुए कुछ कुछ टेक्सचर्स को आप चाहें तो यूज कर सकते हैं, कोई भी आप एक सेलेक्ट कर सकते हैं। इवन कि आप यहाँ पर दोस्तों जो है अपनी खुद की कोई इमेज वगैरह भी डालना चाहें तो पिक्चर्स के थ्रू, पैटर्न के थ्रू ये अपन देख सकते हैं। पहले मैं टेक्सचर बता देता हूँ, आप ओके करेंगे दोस्तों वो जो टेक्सचर आपने लिया था वो टेक्सचर यहाँ पर आप अप्लाई कर चुके हैं। इसी टाइप से जैसे मैं आपसे कह रहा था अभी के फिल इफेक्ट्स में ही आपको कुछ और ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि पैटर्न। दोस्तों बहुत सारे अलग अलग टाइप के पैटर्न्स हैं, आप इसमें से किसी को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके करके देखेंगे तो दोस्तों वो पैटर्न आप यहाँ लेकर के आ चुके हैं। इसी टाइप से जैसे आपने पैटर्न लिया है, अगर आप अपनी कोई इमेज डालना चाह रहे हैं बैकग्राउंड के अंदर तो दोस्तों आप यहाँ पर जो है वो इमेज को सेलेक्ट भी कर सकते हैं। कोई भी इमेज जो भी आप देखना चाहें, आपके कंप्यूटर से लेना चाह रहे हैं तो फ्रॉम अ फाइल ले सकते हैं, इंटरनेट से लेना चाह रहे हैं तो आप इंटरनेट से ले सकते हैं, और अगर आपकी ड्राइव पे कोई इमेज पड़ी तो आप उसको भी लेकर के आ सकते हैं। मैं दोस्तों फ्रॉम अ फाइल कर देता हूं और मेरे कंप्यूटर में जो है वो सपोज कि दोस्तों मैं डेस्कटॉप पे जाता हूं और डेस्कटॉप पे एक फोल्डर बना हुआ पड़ा है इमेजेस, और यहाँ से कोई भी एक इमेज को सेलेक्ट करके मैं इसको बैकग्राउंड के अंदर सेट करना चाह रहा हूँ, ओके कर देता हूँ। तो आप देखेंगे दोस्तों वो बैकग्राउंड में आपके पास यहाँ पर इमेज आ चुकी है। अब देखिए वो कंटेंट के कलर वगैरह तो खैर आपको चेंज करने ही पड़ेंगे, तो आप कंटेंट चेंज कर सकते हैं कुछ इस टाइप से, ठीक है। इस टाइप से दोस्तों मैंने बैकग्राउंड में एक इमेज भी यहाँ पर यूज कर ली है। आई होप बिल्कुल सिंपल है, आपको समझ में आ रहा होगा। मैं एक बार दोस्तों अंडू कर लेता हूँ, ये इस तरीके से आपको दिख रहा है। मैं इसको एक बार और अंडू कर लेता हूँ, जो भी इफेक्ट्स है सारे एक एक करके आपको दिखा देता हूँ। इसी तरीके से दोस्तों अगर आप चाहते हैं अपने पेज के चारों ओर बॉर्डर बनाना तो आप बना सकते हैं, या अगर आपको लग रहा है दोस्तों केवल पैराग्राफ के चारों ओर आपको बॉर्डर बनाना है तो आप वो भी कर सकते हैं। देखिए पहले मैं पैराग्राफ के चारों ओर बॉर्डर बना देता हूँ। क्या करेंगे, डिजाइन में ही जाएंगे दोस्तों, Page Border पे आपको क्लिक करना है और Page Border में आपके पास ऑप्शन था केवल बॉर्डर, केवल Page Border. दोस्तों अगर आप बॉर्डर में जाएंगे तो आपने जो पैराग्राफ सेलेक्ट कर रखा है, जिस पैराग्राफ पे आप हो उसके ऊपर आप चारों ओर कोई बॉर्डर बनाना चाह रहे हैं तो दोस्तों आप उसको बना सकते हैं। अभी देखिए मैंने एक वर्ड सेलेक्ट कर रखा है टू, इसलिए वो टू के ऊपर बनाएगा। अगर आप चाह रहे हैं इसको सेलेक्ट नहीं करेंगे, ठीक है, आप इसको सेलेक्ट नहीं करेंगे तो इसके क्या कर देगा, पैराग्राफ के ही पूरे चारों ओर, जैसे Page Border, और अगर आप इसके ऊपर जाएंगे आप देखेंगे पूरे पैराग्राफ के चारों ओर। कौन सा टाइप लेना है दोस्तों आप उसको यहाँ से सेलेक्ट भी कर सकते हैं, जैसे मैं ये वाला चाह रहा था, ओके कर दीजिए।
आप देखेंगे यहाँ पर ये पूरे पेज के ऊपर आपने अप्लाई किया है तो पूरे पेज पे आ जाएगा, ठीक है। अगर आप केवल वो बॉर्डर सेलेक्ट करते हैं तो दोस्तों फिर वो केवल उस पर्टिकुलर पैराग्राफ के ऊपर आपको अप्लाई करेगा। Page Border लेंगे, पेज पे पैराग्राफ के ऊपर अप्लाई करना है, पैराग्राफ का बॉर्डर, दोनों ही आपके पास यहाँ ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं। कई बार क्या होता है दोस्तों कि आप किसी पैराग्राफ की सेलेक्ट कर देने के बाद आप उसके ऊपर कुछ शेडिंग डालना चाह रहे हो तो आप वो भी कर सकते हैं। इसके लिए क्या कर सकते हैं, आप यहाँ शेडिंग में जाके क्लिक कर देंगे और यहाँ आपके पास अलग-अलग ऑप्शंस हैं। आप या तो स्टाइल्स ले सकते हैं या फिर आप दोस्तों यहाँ से कोई कलर वगैरह भी सेलेक्ट करके ओके कर सकते हैं। तो आप देखेंगे वो जो कलर आपने सेलेक्ट किया था वो आपके इस पैराग्राफ के बैकग्राउंड में आ चुका है। आई होप दोस्तों बिल्कुल क्लियर है, background colour, paragraph colour, background का, इस साथ में आपके पास जो आपका पैराग्राफ है इसका बॉर्डर, आपके पूरे पेज का बॉर्डर, या फिर दोस्तों बैकग्राउंड में आपने यहाँ पर ये जो Watermark आपने इंसर्ट कर रखा है, तो सब कैसे करेंगे दोस्तों, डिजाइन में जाना है। डिजाइन में आपके पास पेज बैकग्राउंड के कुछ ऑप्शंस हैं जिसको मैंने आपको अभी यहाँ पर बताया है। तो इस तरीके से दोस्तों हम लोगों ने आज देखा है कि कैसे हम लोग अपने Microsoft Word के अंदर Page Border, इसके साथ Page Color और Page Watermark ऐड कर सकते हैं। आई होप दोस्तों सारी चीजें आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी। कुछ भी डाउट्स है तो दोस्तों आप मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा, वीडियो कैसा लगा ये भी बताइएगा। मिलते हैं दोस्तों अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.